Hlo everyone, welcome back to Kavish academy. Here I will discuss University of Hyderabad entrance exam MSc Biochemistry 2019 paper solution. Okay, तो यहाँ पे हम पा-, ये पार्ट सेकंड वीडियो है। पार्ट फर्स्ट मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है। उसके अंदर हमने डिस्कस किया था पार्ट ए के क्वेश्चन है ना, मीन्स वहाँ पे 25 अप्रॉक्स क्वेश्चन थे तो सारे सॉल्व कर दिए। ये पार्ट सेकंड वीडियो है। इस पार्ट सेकंड के अंदर हम डिस्कस करेंगे, मीन्स पार्ट बी के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। नाउ तो स्टार्ट करते हैं। Before we starting this video please subscribe my channel. Now question, uh, part B, okay, part B का क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, uh, 26। नाउ तो इसके अंदर कुछ ब्लैक कलर में यहाँ पे कुछ मार्क करके कुछ कंडीशन दे रखी है। यहाँ पे क्या दे रखा है पढ़ते हैं। This questions are have a more than one right answer. इन सारे क्वेश्चंस में एक से ज़्यादा राइट आंसर हो सकता है, like B C and D तीनों राइट है तो एक से ज़्यादा राइट हो सकते हैं। Okay, mark all the correct answer. आपको क्या करना है, सारे के सारे करेक्ट आंसर को मार्क करना है, राइट क्लिक करना है। For example if they are the three right answer, मान लो कि यहाँ पे three right answer like B C D, okay, all three options must be mark. सारे के सारे ऑप्शंस को आपको मार्क करना है, otherwise it will be consider incorrect, वरना ये जो क्वेश्चन है वो आपका इनकरेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये चीज़ ध्यान रखना। Now question number 26, the factor which affect P K value of an amino acid. ऐसा कौन सा फैक्टर्स है, कौन से फैक्टर्स है जो पी के वैल्यू को इफेक्ट डालते हैं। नाउ सबसे पहले चीज़ ये आती है, what is mean by P K A. P K is the P H on which the amino acid is the half associate and half dissociate. Okay, and इसको हम डिनोट करते हैं, आप बायोकेमिस्ट्री का पेपर दे रहे हो तो आपको तो अच्छे से आता होगा, है ना। नाउ इसको ऐसे ही इसका फॉर्मूला ये होता है, और, अ, जो आपको पता है कि पी के वैल्यू निकाली जाती है अलग अलग अमीनो एसिड की, है ना। एन एच थ्री की पी के अलग दे रखी होती है, ऐसे इसकी अलग दे रखी होती है, और उसको दो अमीनो एसिड की पी के वैल्यू को कैलकुलेट करना होता है, है ना। तो ये चीज़ आपको पता है। नाउ कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, तो ध्यान रखना कि, अ, जो पी एच होता है, पी एच अगर ज़्यादा है पी के से, है ना, मीन्स सॉरी अगर बेस ज़्यादा है एसिड से, इस कंडीशन में पी एच ज़्यादा होगा पी के से। अगर एसिड ज़्यादा है बेस से, इस कंडीशन में पी के ज़्यादा होगा। ओके, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। मीन्स ओवरऑल चीज़ ये है कि जो पीएच ऑफ द मीडियम है वो उस पर इफेक्ट डाल रहा है। तो यहाँ पे जो, अ, सी ऑप्शन होता है वो करेक्ट होता है। मॉलिकुलर वेट क्या दे रखा है डी में, मॉलिकुलर वेट। अब, अ, किसी अमीनो एसिड का मॉलिकुलर वेट उसकी पी के वैल्यू पे कोई इफेक्ट नहीं डालती है, सो ये करेक्ट है। बाकी जो लॉस ऑफ चार्ज ये भी करेक्ट है, एंड इंटरेक्शंस विद अदर पेप्टाइड ये भी आपका करेक्ट है। सो करेक्ट आंसर है आपका option number A, B and C. Okay, तीनों, अ, आंसर सही है। So A B C is the correct answer. Now Free rotation about peptide bond in the protein is restricted by. तो यहाँ पे जो पेप्टाइड बॉन्ड का जो रोटेशन होता है वो किसके थ्रू रेस्ट्रिक्टेड होता है? लाइक पेप्टाइड बॉन्ड कहाँ पे होते हैं? अमीनो एसिड के बीच में होते हैं ना, है ना। अब, अब ये रेस्ट्रिक्ट, ये रोटेट क्यों नहीं कर पाते हैं, इसके पीछे रीज़न क्या है? तो क्या होता है ना कि जो पेप्टाइड बॉन्ड, जो ये अमीनो एसिड है, लाइक इसकी ऐसे चैन होती है, तो यहाँ पे क्या होता है कि इस यहाँ पे थोड़ा सा पार्शियल डबल बॉन्ड क्रिएट हो जाता है। तो partial double bond do not allow to do not allow to rotate. Okay, so इस कंडीशन में क्या होता है, ये पार्शियल बॉन्ड कैरेक्टर होता है, इस वजह से ये रेस्ट्रिक्ट, रेस्ट्रिक्टेड होता है। नाउ सेकंड चीज़, यहाँ पे, यहाँ पे दो पास पास में होंगे तो स्टेरिक, स्टेरिक इंट्रेंस, प्रॉब्लम क्रिएट आएगी, तो ये भी चीज़ होगी। तो दो चीज़ यहाँ पे अफेक्ट डालती है, किसका? पार्शियल प्रेशर, दूसरी steric entrance interference. So option number C and D both are correct. Okay, now next देखते हैं एनएंसोमर आर। तो एनएंसोमर क्या होता है कि आपको पता है that is the isomer which are mirror image of each other. क्या है कि ऐसा आइसोमर जो एक दूसरे की मिरर इमेज, अ, बताता है। लाइक आप ऐसे देखो, अ, सी ओ एच, ध्यान से देखना, C H O and H and, uh, C H two O H. Okay, तो ये आपका डी शुगर है। नाउ इसका अगर मैं मिरर इमेज बनाऊं तो मिरर इमेज बनेगी आपका, ये ओ एच यहाँ पे है, ओके, राइट साइड में, यहाँ पे हो जाएगा आपका लेफ्ट साइड में, और ये इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा ऐसा। ओके, तो इसका मीन्स क्या हुआ कि पहला कैसा था, D amino acid right side में जब ओ एच है तो वो हो गया डी अमीनो एसिड, यहाँ पे क्या बन गया एल अमीनो एसिड। तो मिरर इमेज में उसकी फॉर्म चेंज हो जाती है, आइसोमर बन जाते हैं। और इसमें क्या होता है कि एक दूसरे के सुपर इम्पोज नहीं हो पाता है, मीन्स जो इमेज है वो सुपर इम्पोज एकदम मिक्स नहीं होगी, मीन्स क्लियरली दिखाई देगी। तो, अ, एंड केरियल कार्बन्स भी, जो एनएंसोमर होता है वो chiral are the chiral molecules. Okay, now तो यहाँ पे ये जो ओ एच की पोजीशन है, है ना, ये लेफ्ट में है, डी में, अ, लेफ्ट है या राइट में, उसकी बेसिस पे यहाँ पे आपका डी शुगर एल शुगर नाम रखा जाता है। तो जो यहाँ पे देखना, जो फर्स्ट कार्बन है, ओके, फर्स्ट का जो सेकंड कार्बन है, सेकंड का जो, इस कार्बन को हम क्या बोलते हैं, पेनल्टीमेट कार्बन। क्या बोलते हैं, पेनल्टीमेट कार्बन। अगर पेनल्टीमेट कार्बन, अ, राइट साइड में है ना, तो उसको बोलेंगे हम डी शुगर। अगर पेनल्टीमेट कार्बन लेफ्ट साइड में है उसको बोलेंगे हम एल शुगर। ओके, सो यहाँ पे यही पूछा गया है कि क्या क्या फीचर्स है, तो ध्यान रखना है कि जो इमेज होती है वो सुपर इम्पोज नहीं होती है, और जो एनएंसोमर होता है, एनएंसोमर होता है that is are the chiral molecules. Okay, so option number, uh, B and C both are correct.
Quaternary structure of a proteins refer to. तो जो क्वाटनरी स्ट्रक्चर होता है, है ना, तो ये सबसे पहले चीज़ ये आती है, <coughs> ये जो क्वाटनरी स्ट्रक्चर होता है क्या होता है, क्वाटनरी स्ट्रक्चर आपका बनता है compose of two and more polypeptide chain. कैसे बनता है? दो से ज़्यादा पॉलीपेप्टाइड चैन से कंबाइन होके। फॉर एग्जांपल क्वाटनरी का हम एग्जांपल मान सकते हैं लाइक हीमोग्लोबिन, है ना, हीमोग्लोबिन क्वाटनरी प्रोटीन्स का एग्जांपल है। तो ये जो होता है ये पॉलीपेप्टाइड होता है। पॉलीपेप्टाइड, एक पॉलीपेप्टाइड मीन्स सब यूनिट बोल सकते हैं हम, है ना। तो ये जो सब यूनिट से बन रखा होता है, मीन्स अगर बहुत सारे पॉलीपेप्टाइड मीन्स मल्टीपल सब यूनिट से मिलके ये क्वाटनरी स्ट्रक्चर बनता है। तो यहाँ पे, यहाँ पे जो आंसर है आपका option number B and D. B क्या है? Protein with more than one sub unit, एक से ज़्यादा सब यूनिट होगी, है ना। आ, मैंने बोला ना two and more polypeptide chains means एक पॉलीपेप्टाइड चैन सब यूनिट बोलते हैं, then two and more sub unit means multiple sub unit. So protein with more than one sub unit. Okay, now D, the relative orientation of one peptide to another peptide is multi, uh, multi sub unit complex. और ये सब ऐसे मीन्स ये पॉलीपेप्टाइड होता है, ये आपस में ऐसे ऐसे मीन्स एक दूसरे के साथ ऐसे जॉइंट होता है। ओके, तो यहाँ पे हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शंस भी होता है, नॉन कोवेलेंट इंटरेक्शंस भी होता है और कोवेलेंट बॉन्ड भी बनता है, तो ध्यान रखना। तो यहाँ पे आपका C and D. Protein A has a binding site for ligand with K D ten की power minus six M. Okay, protein B has a binding site for X ligand with K D of ten की पावर माइनस नाइन। तो यहाँ पे के डी, के डी का मीन्स क्या होता है? K D means dissociation constant. Okay, K D means dissociation constant, like, uh, यहाँ पे के डी, तो यहाँ पे जो के डी की वैल्यू है ए की, ए है ये और ये बी है। Okay, now K D A की वैल्यू है टेन की power minus six and B की वैल्यू है टेन की power minus nine. Choose the correct statement about the protein A and B. तो यहाँ पे ए एंड बी के लिए करेक्ट स्टेटमेंट आपको चूज़ करना है। तो सबसे पहले चीज़ ये देखते हैं के डी की वैल्यू किसकी ज़्यादा है, टेन माइनस सिक्स ज़्यादा है या फिर टेन की पावर माइनस नाइन है। श्योर सी बात है माइनस में वैल्यू जो कम होती है वो ज़्यादा होती है, मीन्स टेन की पावर माइनस सिक्स ज़्यादा है, मीन्स के डी किसकी ज़्यादा है, ए की के डी ज़्यादा है। के डी मीन्स डिसोसिएशन कांस्टेंट। तो ध्यान रखना एक फार्मूला आता है K associate is equal to one upon K D, means A is a associated, uh, sorry associated constant, ये इसकी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिसोसिएट कांस्टेंट। अगर के डी की वैल्यू, के डी अगर ए की ज़्यादा है तो जो एसोसिएट कांस्टेंट इसका जस्ट रिवर्स है, मीन्स जो के है, ए है, के ए है वो किसकी ज़्यादा होगी, वो होगी आपकी बी की। आई बात समझ में? देखो ये दोनों ऑपोजिट है। और एक चीज़ ध्यान रखना कि जो के डी है, जिसकी के डी की वैल्यू ज़्यादा होगी उसकी एफिनिटी उतनी ही कम होगी। ओके, मीन्स आप ऐसे समझो जो ज़्यादा जिसकी एसोसिएट कांस्टेंट वैल्यू है, associate constant value A K, okay, जिसकी ज़्यादा होगी उसकी एफिनिटी ज़्यादा होगी, है ना, बाइंड करने की, उसकी एफिनिटी भी ज़्यादा होगी। एसोसिएट ज़्यादा है तो एफिनिटी ज़्यादा होगी, अगर डिसोसिएट होगा तो उसमें एफिनिटी क्या होगी, कम होगी। अब, अब ऑप्शंस में जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, protein B has a more affinity of ligand X as compare to A. तो प्रोटीन बी है वो ज़्यादा एफिनिटी, अब देखो प्रोटीन बी की ज़्यादा एफिनिटी क्या, जब एफिनिटी के पे डिपेंड करती है, है ना। तो प्रोटीन यहाँ पे देखो के की वैल्यू किसकी ज़्यादा है, के की वैल्यू बी की ज़्यादा है, मीन्स इसकी भी एफिनिटी ज़्यादा हो, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। Now protein A has a low associate constant, तो प्रोटीन ए है वो एसोसिएट कांस्टेंट, ये एसोसिएट कांस्टेंट लो है तो ठीक है ना, बी से तो लो है, बी से कम है, तो ये भी आपका बी भी राइट हो गया। सो ऑप्शन नंबर बहुत are correct, A and B. Okay, now next देखते हैं, the catalytic serine in a serine protease behave as a dash in catalysis. तो यहाँ पे जो सीरीन होता है, है ना, तो सीरीन में क्या होता है कि उसकी जो टर्मिनल पे ओ एच ग्रुप होता है, ओके, ओ एच ग्रुप की वजह से they able to as, they act as a nucleophilic, okay, because serine has a O H group, so that's why they, they act as a nucleophilic. तो यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक का मीन्स होता है the tendency to do donate electron, electron donate करने की टेंडेंसी है। सो ऑप्शन नंबर आपका होगा first A correct. Okay, now trypsin hydrolyse the peptide bond in the, जो ट्रिप्सिन होता है, ये क्वेश्चंस बहुत पूछा जाता है कि कहाँ पे कहाँ कट लगाता है ना, अमीनो एसिड कौन से पेप्टाइड पे। तो मान लो कि ये अमीनो एसिड है, जो ट्रिप्सिन होता है वो हमेशा लाइसिन एंड आर्जिनिन, है ना, after the lysine and arginine, arginine and lysine की बाद में कट करेगा हमेशा। लाइक ये अमीनो एसिड है, लाइक प्रोलिन हुआ, ग्लाइसिन हुआ, है ना, लाइसिन हुआ, तो ये सारी सपोज कर लो ट्रिप्टोफेंस हुआ, जो भी आपका लाइसिन हुआ। ओके, तो यहाँ पे क्या होगा, ये जो ट्रिप्सिन है, ट्रिप्सिन कब कट करेगा, आफ्टर, आफ्टर लाइस, आफ्टर लाइसिन, तो लाइसिन के बाद नहीं, ये इसके बाद यहाँ पे कट लगेगा। ओके, एंड आफ्टर आर्जिनिन, मान लो कि आर्जिनिन यहाँ पे है ना, तो यहाँ पे इसके आगे लगाएगा। ओके, और वो भी कब कहाँ पे लगाएगा, from the C terminal, C terminal के साइड से, लाइक यहाँ पे सी टर्मिनल है, ओके, तो यहाँ पे इसके आगे कट लगाएगा, तो ध्यान रखना। ओके, तो यहाँ पे जो ट्रिप्सिन्स है hydrolyse the peptide bond in the, in the C terminal of lysine. Okay, अगर यहाँ पे सी टर्मिनल ऑफ आर्जिनिन देता वो भी करेक्ट होगा, एंड लाइसिन दे रखा है वो भी करेक्ट है, तो आर्जिनिन दे नहीं रखा है तो यहाँ पे लाइसिन है, so option number 3 is correct. Okay, now next देखते हैं, which of the following proteolytic enzyme are the basic endopro, uh, endoprotease. यहाँ पे ये 32 क्वेश्चन है, यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखनी है आपको कि बहुत सारी चीज़ें होती है लाइक, अ, काइमोट्रिप्सिन्स हुआ, पेप्सिन्स हुआ, वो भी कट लगाते हैं ना, काइमोट्रिप्सिन्स लग, लगाता है cut after the aromatic amino acid, and जो पेप्सिन्स होता है वो, अ, cut after the N terminal. Okay, तो ध्यान रखना, एक बार इसको अच्छे से देख लेना, इसके काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आ रखे हैं कि मीन्स जहाँ पे कट लगाता है तो कितने फ्रैगमेंट बन जाते हैं, तो उसको देख लेना। Now question 33, which of the following proteolytic enzyme are basic endoprotease. यहाँ पे क्या पूछा गया, एंडोप्रोटीज। कहीं कहीं एक्सोप्रोटीज के एग्जाम्पल भी पूछे जाते हैं, तो कहीं एंडोप्रोटीज के एग्जाम्पल पूछे जाते हैं। तो एक्सोप्रोटीज जो टर्मिनल वाले अमीनो एसिड पे ब्रेक करता है और एंडोपेप्टिडेज जो सेंटर वाले अमीनो एसिड के पेप्टाइड बॉन्ड को ब्रेक करता है। उसके कुछ नाम होते हैं, तो ध्यान रखना, trypsins and chymotrypsins is the example of endopeptidase. So option number B is correct. Okay, now which of the following are the correct sequence of reaction of glycolysis. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, है ना। तो सबसे पहले क्या होता है, ग्लूकोज, ग्लूकोज किसमें कन्वर्ट होता है, ग्लूकोज है, ग्लूकोज कन्वर्ट होता है glucose six phosphate, glucose six phosphate convert होता है फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट, यहाँ पे देने रखा है। फिर होता है, यहाँ पे देखते हैं, देखो सबसे पहले ग्लूकोज, ग्लूकोज कन्वर्ट होता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में। Okay, glucose six phosphate convert होता है फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट होता है फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट, वो कन्वर्ट होता है, उसकी दो आइसोमर फॉर्म हो जाती है, लाइक, अ, जी थ्री पी, अ, ग्लिसरेट, ग्लिसरेट डी एल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट और D H A P diacyl, uh, phosphate. Okay, तो यहाँ पे ये दोनों आइसोमर होते हैं, मीन्स इंटरचेंज हो सकते हैं। फिर जो ग्लूकोज थ्री फॉस्फेट है, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट है, ये चेंज होता है आपका वन थ्री बिस फॉस्फेट, ये वन थ्री बिस फॉस्फेट है ना। फिर वन थ्री बिस फॉस्फेट कन्वर्ट होता है टू फॉस्फोग्लिसरेट, टू फॉस्फोग्लिसरेट यहाँ देने रखा है। फिर होता है वो आपका फॉस्फोग्लिसरेट, ओके, और phosphoenol pyruvate, phosphoenol pyruvate and फिर कन्वर्ट होता है आपके पायरुवेट में। सो यहाँ पे आपका ए एंड सी करेक्ट होता है। ओके, सीक्वेंस चेक कर लेना आप।
Now, now NADPH required for fatty acid synthesis can be generated from, तो यहाँ पे NADPH require from fatty acid synthesize, तो NADPH कहाँ से सिक्रेट होता है, कहाँ से जनरेट होता है? From the HMP HMP pathway. Okay, तो ध्यान रखना, ये भी मैंने, आप एक बार, हम्म, BHU biochemistry का सिलेबस की वीडियो देख लेना। ओके, तो वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो एंड आप, अ, एक एडवाइस और है कि BHU एंड DU के दोनों बायोकेमिस्ट्री के पेपर सॉल्व कर लेना, काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। Now which of the following compound increase the rate of respiration of mitochondria? इनमें से कौन से कंपाउंड है जो, अ, रेट ऑफ रेस्पिरेशन को इंक्रीज करते हैं? That answer is the option number A and C, dinitrophenol, okay, and the uncoupled protein, uncoupler protein. So option number A and C both are correct. Now addition of amino acid elongating protein chain come from, तो यहाँ पे अमीनो एसिड, अ, ऐड करते जाएँगे तो प्रोटीन चेन इलोंगेट हो जाए, होती जाएगी। नाउ तो ये जो एनर्जी है कहाँ से आ रही है? तो श्योर सी बात है, यहाँ पे देखो यहाँ लास्ट अमीनो एसिड है तो मैं यहाँ पे अमीनो एसिड बाइंड करूँगी, तो इस वजह से यहाँ पे ओ एच बॉन्ड ब्रेक होगा और यहाँ पे एच होगा, फिर दोनों को वापस कंबाइन हो जाएगा। मीन्स जो लास्ट वाला मोनोमर है, लास्ट वाला जो मोनोमर है, they growing a polymer. Okay, तो ये एनर्जी कहाँ से आ रही है? From the last monomer. Okay, so option number D is correct. Now next देखते हैं, इंसुलेटर। तो जो इंसुलेटर होता है वो क्या करता है कि जो इन्हेंसर होता है उसको इनहिबिट करता है। ओके, अब चीज़ ये आती है कि इन्हेंसर होता क्या है। तो, आ, यहाँ पे देखो, जब ट्रांसक्रिप्शन इन्हेंसर क्या होता है कि ये आपका, आ, सीक्वेंस है डीएनए के अंदर। ओके, जो, अ, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर होता है वो क्या करता है, इन्हेंसर पे बाइंड होता है, इन्हेंसर पे बाइंड होगा और जैसे ही बाइंड होता है तो ये जो, अ, ये जो डीएनए की सीक्वेंस है वो ऐसे लूप लाइक स्ट्रक्चर बनाएगी, हेयरपिन लूप लाइक। ओके, जिससे क्या होगा कि ये कॉम्प्लेक्स ओपन होगा, कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स ओपन होगा तो ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट हो जाएगा। ओके, ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो इन्हेंसर क्या करता है, इन्हेंसर प्रो, अ, ट्रांसक्रिप्शंस को मीन्स ट्रांसक्रिप्शंस को स्टार्ट करने में हेल्प करता है। नाउ तो इसको जस्ट ट्रांस इन्हेंसर को इनिबिट करने के लिए एक, अ, और जीन प्रेजेंट होता है, दैट इज़ द इंसुलेटर। ओके, तो वो क्या करता है, ये इस जीन को एक्सप्रेस होने से, उसको एक्सप्रेस होने से रोकता है। ओके, स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस है ये भी इंसुलेटर। तो ये क्या करता है, protect expressing gene from the its surrounding. So यहाँ पे आपका आंसर होगा B. Okay, B is the long.
रेंज इनहेंसर, इनहेंसर की फंक्शन को ब्लॉक करेगी। नाउ नेक्स्ट देखते हैं, uh, select the base they can be present in the first position of anticodon region in tRNA pairing with uracils present in the third position of codon. तो यहाँ पे आपको पता होगा वॉबल पोजीशन आपको पता है, लाइक ये आपका टीआरएनए है ना, टीआरएनए ये फर्स्ट, ओके, टीआरएनए मीन्स ये एंटीकोडन है, ओके, एंटीकोडन है। इसके सामने क्या होता है, कोडन है मीन्स एमआरएनए का कोडन है। यहाँ पे ये थर्ड है तो इसके सामने फर्स्ट, ये सेकंड, ये सेकंड एंड ये थर्ड, ओके। तो यहाँ पे क्या होता है कि अमीनो एसिड, पहला अमीनो एसिड यहाँ बाइंड होगा एंटीकोडन पे, तो ये जो फर्स्ट पोजीशन में बाइंड होगा इसकी जस्ट अपोजिट कोडन है। तो इसमें क्या दे रखा है कि जो कोडन है उस पर यूरेसिल है, यूरेसिल, ओके। तो यहाँ पे जो कोडन बाइंड होगा वो कौन कौन सा होगा, तो जो टीआरएनए आपको पता है, tRNA decode more than one codon, एक से ज़्यादा कोडन को डिकोड कर सकती है। तो यहाँ पे एक वॉबल, अ, पोजीशन आपको पता होगी एंटीकोडन की क्या होती है कि मान लो कि अगर ए एंटीकोडन अगर ए है तो उसके सामने वो यू को कोड कर सकती है, अगर एंटीकोडन सी है तो वो जी को कोड कर, अ, सॉरी कोडन अगर ए है तो यू को कोड कर सकता है, जी को कोड कर सकता है। वेट वेट, जो एंटीकोडन ए, ओके, एंटीकोडन है तो वो यू को कोड करेगी, ओके, सी है वो जी को कोड कर सकती है, मीन्स ये आपके एंटीकोडन है, ओके, और ये कोडन है। लाइक अगर यहाँ पे यू है तो वो ए जी को कोड कर सकती है, ए एन जी दोनों को कोड कर सकती है। अगर यहाँ पे जी है तो वो सी एन यू को दोनों को कोड करेगी। अगर यहाँ पे आई है, अगर यहाँ पे आई है तो वो ए सी एंड यू तीनों को कोड करेगी। तो ओवरऑल चीज़ ये है कि सी को कौन कौन कोड करा है, देखो सी को एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे, कहाँ गया, एक यहाँ पे है ना। तो सी, अ, यहाँ पे यू को कौन कौन कोड कर सकता है, यू को, सॉरी है यू एक यहाँ पे आई के पास, एक ए के पास है और एक आपका जी के पास है। मीन्स आंसर क्या होगा, ए आई एंड जी। देखो ए आई जी, ध्यान से देखो, वापस बताती हूँ। ए को कोड कौन करता है, यू करता है, जी C U A G, G C U and I A C U, okay. ये एंटीकोडन है और ये कोडन है, ये एंटीकोडन है, ये कोडन है। तो कोडन की अगर यू है तो कहाँ का यू है, एक ये रहा, एक यहाँ पे ये रहा और एक ये रहा। मीन्स इसका जो एंटीकोडन है वो कौन कौन हो सकता है, इनोसिटॉल आई हो सकता है, है ना, इनोसिन, एंड यू है एडिनिन हो सकता है एंड ग्वेनिन हो सकता है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शंस हो गए आपके correct, that is the A C D, A adenine, C का गया inosine and the D is the guanine, okay. तो वॉबल पोजीशन ध्यान रखना, Now expression of lac mRNA is maximum in the presence of, तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। एमआरएनए मीन्स बाहर एनवायरनमेंट में ग्लूकोज नहीं होगा तो इस कंडीशन में बाहर से वो लैक्टोज लेगी, लैक्टोज लेगी तो उस कंडीशन में उसको एमआरएनए का एक्सप्रेस करना होता है और एमआरएनए बनाएगा प्रोटीन, एंजाइम बनाएगा, है ना, बीटा गैलेक्टोसाइडेज, और वो बीटा गैलेक्टोसाइडेज, अ, लैक्टोज को ब्रेक करेगा ग्लूकोज के अंदर। ओवरऑल ये चीज़ कब होती है, जब, अ, ग्लूकोज की कंसंट्रेशन नहीं होती है, एब्सेंट होता है और लैक्टोज हाई होता है, है ना। तो यहाँ पे no glucose, okay, and lactose. And जो सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स है, सिग्नल है जो, अ, जीन को एक्सप्रेस करा रहा है, तो वो हाई, अ, वो सी एम पी की वजह से होती है, तो वो क्या होता है, high C M P. So option number D is correct. यहाँ पे अगर पूरा बताऊंगी तो समझ में नहीं आएगा, बहुत बड़ा प्रोसेस है, है ना, ध्यान रखना। कुल मिला के आपको लैक ऑपरेन वाला कंसेप्ट ध्यान रखना है। Now spontaneous deamination of five methyl cytosine result in, तो यहाँ पे क्या दे रखा है, फाइव मिथाइल साइटोसिन। तो ध्यान रखना डीएमिनेशन क्या होता है, डीएमिनेशन का मीन्स होता है अमीन ग्रुप का रिमूव होना। लाइक अगर साइटोसिन है तो वो यूरेसिन में कन्वर्ट होगा अगर वहाँ पे अमोनिया मैंने निकाल दिया तो। एडिनिन है तो हाइपोजैंथिन में कन्वर्ट होता है अगर मैंने अमोनिया निकाल दिया तो। ग्वानिन है तो वो जैंथिन में कन्वर्ट होगा अगर मैंने अमोनिया निकाल दिया तो। एंड यूरेसिल है वो थाइमिन में कन्वर्ट होगा अगर मैंने यहाँ पे, अ, मिथाइल ग्रुप ऐड कर दिया तो। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, five methyl cytosine. Five methyl cytosine means C H three already यहाँ पे ऐड है। अब सी एच थ्री ऑलरेडी यहाँ पे ऐड है और इनमें से अगर मैं ऐसी एन एच थ्री निकाल दिया, एन एच थ्री निकाल दिया, ओके, एन एच थ्री निकाल दिया तो क्या बनेगा, डायरेक्ट बनेगा आपका थाइमिन। क्या बनेगा, थाइमिन। सो ये चीज़ ध्यान रखना। सो ऑप्शन नंबर आपका होता है डी करेक्ट, बहुत पूछा जाता है ये भी। Now question number forty five, find immunodeficiency is due to deficiency of, तो एस सी आई डी, तो ये किसकी डेफिशिएंसी की वजह से होता है, ये होता है आपके एडिनोसिन डी एमिनेज की वजह से, इसकी डेफिशिएंसी की वजह से। ओके, सो आंसर होगा आपका option number third. Okay, now तो यहाँ पे हमने, अ, टोटल फोर, फोर, मीन्स ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी सिक्स से फोर्टी फाइव क्वेश्चंस की बात की। मेरी जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसके अंदर पार्ट थर्ड के अंदर हम नेक्स्ट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ओके, आई थिंक नेक्स्ट जो पार्ट होंगे वो दो पार्ट और होंगे। ओके, सो अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरीज है, कोई भी क्वेश्चंस है तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। कमेंट ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। ओके, एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करना एंड शेयर करना। ओके, सो नेक्स्ट पार्ट में जल्दी मिलते हैं। So thank you so much for watching my video. And अगर आपने मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया है then please subscribe and support this channel. Okay, bye bye.